क्या आप अपने बच्चे में यह चेक करना चाहते हैं कि आपके बच्चे में कैसे हैं और इसका इलाज कैसे क्या जब तो इस वीडियो को आन तक जरूर देखें सबसे पहले हम बात रहें कि अटेंजिंट डिशॉर्डर होता क्या है यह एक नियूरोडब्लक्मेंटल डिशॉर्डर है जो लाइफ नांग परसिस्ट करता है यह पूरे जीवन रहता है और इसका वीक होता है बच्चा के लिए रहना पसंद करता है चैलेंजिंग प्रब्लम है जिसका कोई सटीक कारण नहीं है अब तक हम ने कोई इसका कॉज फाइंड आउट नहीं कर पाए है इसलिए इसका कोई प्रॉपर इलाज भी अभी नहीं डूड़ पाए है जो भी चीज होते है वी अन्वानच प्रैवड और टन्ता-टन शमंदीश इंवाल्व होते हैं जो इसके लिए रिस्ट फाक्टर मांने जाते हैं लेकिन अभी तर्किन भी इस्टेबलिस पैक नहीं है अब इसके सब टाइप्स क्या होते हैं पर्ला है प्रीडामिनेंट्टी इन टेंटिव प्रेजेंटेशन आर एडिए वन इसमें बच्चे को फोकस करने में प्रब्लम होती है कार्यों को ब्योस्तित रखने में चीजों को अरनाइड वे में अध्यां करता और आसानी से डिस्ट्रेक्ट हो जाता है चीज भूल जाता है चावी रखकर के भूल जाता है उसको ब्रून नहीं पाता है और कमांड को फॉल्ल नहीं कर पाता है दूसरा है सब टाइप है प्रिडामिनेंटली हाइपर एक्टिव इंपल्सिव प्रिजेंटेशन यानि एड़ी एच इसमें ध्यान की कमी तो नहीं होती है लेकिन बच्चा हाइपर एक्टिव और इंपल्सिव ब्याइबियर सो करता है वे लड़ खड़ा सकते हैं एक जगा ने में प्राब्लम होती है बच्चा बहुत जादे बातूनी भी हो सकता है और परिडामों के बारे में सोचे बीना काम को कर देता है जैसे कि गरम खाना मूं में डाल लेना आग में हाथ डाल देना चलते वे रोट पे दौड़ जाना इस तरह के इंपल्सिव ब्याइबियर करता है और इंपल्सिव ब्याइबियर शोग करता है अब इसमें क्या-क्याब इसे स्ताय होती है सबसे पहला है इनर टेंशन द्यान की कमी फोकस की कमी होती है किसी भी कार्या खेल में बनाय राने में उसे चैलेंज करना पड़ता है स्कूल का काम टाइम से पूरा नहीं कर और रिकितला राटा है यह ऐसे ब्लंडर करता है बड़ी तुन आइसी गलतियां करता है जो सावाहन नहीं होनी चाहिए दै काम बूल जाता है जैसे कोई चीज रख करके फ्लाना उन कारेहों से पच्छता है जो मेंटली चैलेंजिंग होते हैं या वह जो करना नहीं चाहता है उसको एवाइड करता है कि अगला है हाइपर एक्टिविटी बच्चा एक जगह टिक करके नहीं बैठता है हाथ पर हिलाता रगता है दोड़ता भागता रहेगा कहीं भी स्थांत रख करके नहीं बैठता है कि सोफे पर पूदने लएगा टेबल पर चड़ जाएगा चुप चाप रहने वाली गतिविदियों में सामिल होने में उसको प्राबलम होती है कहीं भी एक जगह टिक करके नहीं बैठता है और भाग दोड़ उचल पूद और तोड़ फोड़ मचाए रखेगा अगला है है कि वह अपनी टेकिंग में भी उसे प्राबलम केस करना पड़ता है कि अपनी बारी का इंजार नहीं कर सकता वह पहुंच जाएगा और साथी बाद चीज़िया दूसरे को इंटरप्ट कर देगा कोई बोल रहा है बीच में बोल पड़ेगा अब इसका हम पाचान कैसे करत करते हैं और इसका treatment क्या है कि इसके लिए ईवाल जन सब्राब्ट होती है कि इसमें लिया जाता है बच्चे को देखा जाता है माता पिता से बात कि 48 3 बना सके और लेकिन इसका कोई डिविनिट टेस्ट नहीं है अब इसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं इसके लिए सब्सक्राइब करते हैं और दूसरा है मेडिकेशन इसमें उत्ते जग दवाएं दोनों दिया जाता है लेकिन जो सबसे बहतर है वो दोनों का कमिनेशन यानि मेडिसिन भी दिया जाता है और विएवियर थिरैपी दी जाती है क्योंकि कई बार माता पिदा कहते हैं कि हमारे बच्चे कौटीजम है या डिएज़ग है हम कोई दवा नहीं देगे लेकिन डिएज़ग के केस में ऐसा अच्छा है कि दवा और विएवियर थिरैपी दोनों साते हैं तो बच्चे में जल्दी इंप्रूब्मेंट होगा और साथ ही आपको एजुकेशनल सपोर्ट भी देना होगा इसके लिए रेजिदेंशियल स्कूल्स आप अर्थ कर सकते हैं जहां पे पायर ट्रीटमेंट एंड मैनेजमेंट को और यादि मातापित अरुषिछ सक इनवाल हो जाते हैं तो बच्चे में इंप्रूब्मेंट जल्दी होता है यह एक लाइफ लांग चैलेंज है इसलिए इसका उप्चार और सपोर्ट अगर हम प्रॉपर करें तो बच्चे अप जितनी जल्दी हो सके हम प्राबलम को इडिटिफाई करें और फिर उसको मैनेज करें इसके लिए एक मल्टी मॉडल एप्रोच आवस्यक है ताकि बच्चे का सुधार जल्दी हो सके इस तरह से अब आप यह जान पाएंगे कि ADHD या इसकी डाइगनोसिस कैसे बनती है और इस दोरवाची